जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। तो फाइनली आज की डेट में सेंट्रल रेलवे की तरफ से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया और यहाँ पर नोटिफिकेशन का डेट आपको देखने को मिलेगा 14/12/2022 को। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे ये जो फॉर्म है कब से भरा जाएगा। फॉर्म भरने की जो तिथि इन्होंने रखी है 15/12/2022 से आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर आप देखिए 15/1/2023 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं, बहुत सारे छात्र यहाँ पर कहते हैं सर आप नोटिफिकेशन नहीं देते हैं, तो चलिए आपको नोटिफिकेशन आपको डाउनलोड करने का पूरा प्रोसेस बताते हैं। आपको करना क्या है, सिंपली आपको क्रोम ब्राउजर पे आ जाना है। जैसे आप क्रोम ब्राउजर पे आएंगे उसके बाद सर्च वाले ऑप्शन पे जाना है और Satya Excellent आपको लिख देना है मेरे चैनल का नाम। जैसे आप चैनल का नाम लिखेंगे इसके बाद यहाँ पर सबसे ऊपर वाले कॉलम में आपको देखने को मिल जाएगा Satya Excellent. सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देखिए यहाँ पर central railway recruitment जो कि IT vacancy के अंतर्गत इस पे आप क्लिक कीजिए। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और नीचे आप स्क्रॉल करते हुए जाइए, यहाँ से आप नोटिफिकेशन आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर सबसे ऊपर यहाँ पर लिंक दिया गया और यदि फॉर्म को अप्लाई करना चाहें तो फॉर्म को अप्लाई करने का भी यहाँ पर लिंक दिया गया है। तो यहाँ से आप आसानी से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं फॉर्म कैसे अप्लाई करना, इस पर मैं आपको वीडियो बनाकर बताऊंगा कि मोबाइल के द्वारा आप कैसे फॉर्म को अप्लाई करना चाहें तो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। उससे पहले आप इसके बारे में पूरी जानकारी देख लीजिए, कितनी सीटों पर ये आपकी वैकेंसी निकाली गई और ये जो फॉर्म है इसकी अंतिम तिथि भरने की क्या रखी गई है। यदि बात करें पोस्ट की तो यहाँ पर देखिए पोस्ट जो इसमें रखा गया है 2422, कितना साथियों 2422 यहाँ पर टोटल सीट खाली है, जो कि ऑल इंडिया के जो छात्र हैं इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यदि आप भी आईटीआई पास छात्र हैं तो घबराने की कोई भी जरूरत नहीं, आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे क्योंकि इसमें बहुत सारे ट्रेड के अंतर्गत आपको वैकेंसी देखने को मिल जाती है। नीचे आप आएंगे तो सबसे पहले इन्होंने ये बताया कि इसमें आपका सिलेक्शन कैसे होगा, जो कि आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। 4 नंबर पे लिखा गया है मेड ऑफ सिलेक्शन, सिलेक्शन आपका कैसे होगा। तो देखिए selection will be on the basis of merit list. कहने का मतलब है इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा वो आपका मेरिट बेस पे होगा, अर्थात मेरिट आपका किस पर बनेगा। तो देखिए यहाँ पर आपका जो होगा 10वीं पास, जो कि मेट्रिकुलेशन 10वीं पास आप हैं उसमें आपका जो होना चाहिए 50% होना चाहिए, 50% आपका 10वीं में और यहाँ पर आईटीआई का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। आईटीआई में यहाँ पर परसेंटेज नहीं मांगा गया कि आपका आईटीआई में इतना परसेंटेज है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन आप ध्यान रखिएगा आपका कम से कम यहाँ पर 10वीं में 50% होना चाहिए, इससे कम आपका नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप फॉर्म को सबमिट नहीं कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर बताया गया बहुत सारे छात्र यहाँ पर कंफ्यूजन में रहते हैं कि सर हमने एनसीबीटी से आईटीआई किया, एससीवीटी से आईटीआई किया है, तो क्या हम फॉर्म को अप्लाई कर पाएँगे? तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं एनसीबीटी और एससीवीटी दोनों के छात्र यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर पाएँगे, कोई भी दिक्कत नहीं और कोई भी आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। नीचे आप आइए स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर फॉर्म भरने की पूरी तरीका और यहाँ पर जो यूनिट के अंतर्गत आपको वैकेंसी देखने को मिल जाते हैं, ये आपको देखने को मिल जाती है। जैसे कि यहाँ पर बात करें मुंबई में, मुंबई में यहाँ पर जो यहाँ पर वर्कशॉप का नाम दिया गया, जैसे कि आप यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर वर्कशॉप में नाम दिया गया इसमें आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। तो इसमें मुंबई में आपको मुंबई लोकेशन में आपको इतने यहाँ पर वर्कशॉप देखने को मिल जाते हैं। नीचे आप आएँगे तो यहाँ पर आपको एक और यहाँ पर लोकेशन दिया गया जिसमें आपको यहाँ पर ढेर सारे आपको देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर पुणे में, नागपुर में, सोलापुर में आपको यहाँ पर इतने डिवीजन देखने को मिलते हैं, इतने वर्कशॉप हैं। तो जो भी आप फॉर्म भरते समय आप वर्कशॉप यहाँ पर चूज करते हैं, वैसे आपको तीन वर्कशॉप चूज करने का ऑप्शन दिया जाएगा। जो भी आप चूज करते हैं वहीं पर आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। यदि ट्रेड की बात करें तो इसमें बहुत सारे ट्रेड है, क्योंकि 2400 यहाँ पर आप समझ सकते हैं, 24 पर यहाँ पर सीट यहाँ पर खाली है, तो कितने ट्रेड यहाँ पर हो सकते हैं। फिटर है, वेल्डर है, कारपेंटर है, पेंटर जनरल है और यहाँ पर ट्रेलर जनरल है। और नीचे आप आएँगे तो आपको बहुत सारे ट्रेड यहाँ पर देखने को मिल जाता है। मशीनिस्ट है, वेल्डर है, programming and system administration assistant है, बहुत सारे यहाँ पर ट्रेड है जिसमें आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर लीजिएगा, जो मैं आपको प्रोसीजर बताया हूँ नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का, वैसे आप डाउनलोड कर पाएँगे आसानी से। आप इसको यहाँ पर देख पाएँगे यहाँ पर किस सीट पे भरना जरूरी है और यहाँ पर आप जिस सीट पे भरना चाहें तो भर सकते हैं यहाँ पर देख के। फॉर्म जब मैं भरूंगा उस समय भी आपको बताऊंगा कहाँ पर यहाँ पर भरना आपका सही रहेगा, क्योंकि ज़्यादा जो सीट है कहाँ पर खाली है। इसके बाद यहाँ पर बात करें उम्र की, कितने वर्ष के जो छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो एलिजिबिलिटी कंडीशन के नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर साफ तौर पे लिखा गया the candidate should have complete 15 year. कहने का मतलब है आपका जो उम्र कंप्लीट होना चाहिए वो 15 साल कंप्लीट होना चाहिए। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर लिखा गया हैव कंप्लीटेड और 24 ईयर आप एज आने जो कि आपका जो उम्र काउंट किया जाएगा वो 15/12/2022 से काउंट किया जाएगा और आपकी जो उम्र होनी चाहिए वो आपका 15 से 24 ईयर कंप्लीट होना चाहिए। इसको ध्यान रखिएगा। उम्र आप मिला लीजिएगा, यदि आपको इस तरह समझ में नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पर चार्ट को देख लीजिए, इस चार्ट के अनुसार आपका उम्र काउंट किया जाएगा। देखिए जो छात्र जनरल के अंतर्गत आते हैं, यदि उनकी यहाँ पर जन्मतिथि पंद्रह बारह उन्नीस सौ अंठानवे से पंद्रह बारह दो हज़ार सात के बीच वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। एसटी के छात्र पंद्रह बारह उन्नीस सौ तिरानवे से पंद्रह बारह और दो हज़ार सात के बीच उनकी जन्मतिथि है तो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। एसटी के छात्र यहाँ पर देखिए पंद्रह बारह उन्नीस सौ तिरानवे से पंद्रह बारह दो हज़ार सात के बीच यदि आपकी जन्मतिथि है तो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे।
यहाँ पर ओबीसी के छात्र ध्यान रखिएगा, पंद्रह बारह उन्नीस सौ पंचानवे से पंद्रह बारह दो हज़ार सात के बीच आदि आपकी जन्मतिथि है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप आइए स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर जो उम्र में छूट रखी जाती है इसके बारे में भी इन्होंने बताया। तो उम्र में छूट यहाँ पर साफ तौर पर लिख दिया गया कि जो भी छात्र एस सी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर पाँच साल की छूट है। कितने साल की? पाँच साल की छूट। और जो भी छात्र यहाँ पर ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर तीन साल की छूट रखी गई है। तो फॉर्म भरने वाले छात्र इस बात को ध्यान रखिएगा। नीचे आप आइए स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर जो एक्स एक्समैन सर्विसमैन है, जो एक्स सर्विसमैन है, उनके लिए यहाँ पर जो छूट रखी गई और उनके जो बच्चे वो फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो क्या उसके लिए प्रोसीजर है, इसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो मैंने ऊपर आपको सबसे पहले जानकारी दे दिया कि आपके पास दसवीं पास का मार्कशीट होना चाहिए और उसमें आपका जो मिनिमम परसेंटेज होना चाहिए वो पचास परसेंट होना चाहिए। और दूसरी बात, आपका जो IT complete होना चाहिए वो एनसीवीटी या एससीवीटी के द्वारा आपका कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर बात करें ग्यारह नंबर पे, यहाँ पर पेमेंट के बारे में बताया गया कि पेमेंट यहाँ पर कितना लगने वाला है। तो एप्लीकेशन फीस के आगे आप यहाँ पर देखिए जो कि नॉन रिफंडेबल है और सौ रुपये आपको चार्ज देना पड़ेगा, लेकिन सबको नहीं देना पड़ेगा। नीचे आएंगे तो आपको इसके बारे में बताया गया जो भी छात्र यहाँ पर एस सी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर बिल्कुल फ्री है, वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। नीचे आप आइए स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर आपको इसके बारे में पूरी जानकारी दी गई कि यदि आप पेमेंट करना चाहें तो किस तरह आप पेमेंट कर सकते हैं। तो पेमेंट जो साथियों आप इसमें करना चाहें तो आप डेबिट कार्ड का प्रयोग कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड का प्रयोग कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग का या एसबीआई का चालान के अंतर्गत भी आप पेमेंट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। नीचे आप आइए स्क्रॉल करते हुए, तो आपको यहाँ पर इसके बारे में स्टैंडर्ड फिटनेस के अंतर्गत पूरी जानकारी दी गई कि आपको फिटनेस यहाँ पर क्या होनी चाहिए, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दी गई। तो जब इसमें आप यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे, इस समय आपको सारी जानकारी यहाँ पर जरूरत है, इस समय आपको कोई भी इसके बारे में जानकारी देना सही नहीं है। नीचे आइए तो यहाँ पर देखिए फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में इन्होंने जानकारी दिया है। तो ये जो आपका फॉर्म भरा जाएगा, देखिए W W W R R C C R dot com की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, इस जगह से फॉर्म भरा जाएगा। जो फॉर्म आप भरे भरेंगे इसके बारे में आपको जानकारी दूंगा एक वीडियो के माध्यम से कि मोबाइल के द्वारा आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहें तो मोबाइल के द्वारा आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि सबके पास अब स्मार्टफोन हो चुका है तो यहाँ पर आप फॉर्म मोबाइल से भी भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। नीचे आप आइएगा तो देखिए फॉर्म भरने वाले छात्र ध्यान रखिएगा, आपका जो आधार कार्ड होना चाहिए वो बिल्कुल सही होना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि आधार कार्ड में जो आपका नाम है, पिता का नाम है या जो माता का नाम है, वो आपका दसवीं के मार्कशीट से बिल्कुल मैच होना चाहिए और इस बात को ध्यान रखिएगा। नीचे आप आइए साथियों, तो इसके बारे में कुछ अदर भी इन्होंने जानकारी दे रखी है, जो कि यहाँ पर फोटोग्राफ और यहाँ पर कैसे होना चाहिए, तो ये आपका जो साइज के ऊपर निर्भर करता है और यहाँ पर कितना साइज मांगेगा जब आप फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पर बताया जाएगा। वैसे यहाँ पर पहले भी इन्होंने जानकारी दे दी है कि बीस के बी से सत्तर के बी तक ही आपका यहाँ पर लिया जाएगा साइज, और जो यहाँ पर फोटो का कलर होगा वो कैसा होगा, ये सभी आपको यहाँ पर जानकारी देखने को मिल जाती है। तो जब फॉर्म भरा जाएगा उस समय मैं आपको जानकारी दूंगा। वैसे जल्द ही इसमें अब इस पर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, उसके बाद आपको पूरी जानकारी दूंगा। बाकी ये इसका जो लास्ट तिथि रखा गया है पंद्रह जनवरी दो हज़ार तेईस रखा गया है, तो उससे पहले आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। इसके बाद इसकी जो तिथि है वो समाप्त हो जाएगी।
यदि यहाँ पर बात करें कि ट्रेनिंग के दौरान आपको कितना पेमेंट दिया जाएगा, अर्थात जो वित्तिका दी जाती है जिसको स्टिपेंड बोला जाता है, ये कितना दिया जाएगा, तो नीचे आप आइए, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। जो छात्र यहाँ पर अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं उनके लिए यहाँ पर देखिए 7000 पर मंथ आपको दिया जाएगा। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर जो आ, इसके बारे में जानकारी दी गई है और ट्रेनिंग के बारे में, ये क्या बेनिफिट है, ये सभी बारे, बारे में इसके बारे में जानकारी दी गई, तो इसको आप पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा। वैसे मैं आपको बता दूं, अभी हाल ही में रेलवे के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसमें साफ तौर पे कहा गया था कि जो भी छात्र यदि आईटीआई करने के बाद रेलवे से अप्रेंटिसशिप करते हैं तो उनको रेलवे में जो ग्रुप डी के अंतर्गत वैकेंसियाँ आती हैं, जो छोटे-छोटे पद होते हैं जिसपे यहाँ पर अप्रेंटिसशिप मांगा जाता है, तो उसमें जब अप्रेंटिसशिप मांगा जाएगा तो उसमें आपको अप्रेंटिसशिप का जब आप सर्टिफिकेट लगाएंगे तो उस समय आपको छूट दी जाएगी। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट आपको मिलने वाला है यदि आप अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं रेलवे के द्वारा। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है आप करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। बाकी इसके बारे में कुछ अदर बहुत सारी यहाँ पर जानकारी दी गई है जिसको आप पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा, अन्यथा आप इस छोड़ दीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी, तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।